सागरजली के रहली में सरकार की चलाई गई नलजल योजना धप होती नजर आ रही है जहां सरकार इस योजना के नाम पर लाखो करोड़ों रुपे खर्च कर ग्रामीर छेत्रों में पैसा लगा रही है लेकिन सरकार के ही नुमाइन दे इसमें लीपा पोती करने में लगे हु रोहित मोबाइल मकरोनिया का सबसे बड़ा मोबाइल सूरूम जहां आपको मिलेंगे थोक एबम कम रेट पर मोबाइल तो आधार काड लाएं और पांच मिनिट में मोबाइल ले जाएं हमारा पता है खाद गोदाम के बाजू से मकरोनिया चोरहा सागर नलजल योजना की ऐसी ही एक तस्वीर सागर जले के रहली से सामने आई है जहां ग्रामीड पाणी की एक-एक भून्द के लिए परेशां है और उन्हें पानी के लिए एक से डेल किलोमीटर दूर पैदल जाना पड़ता है सरकार के द्वारा नलचल योजना के तहत रहली के पटना बजर्ग में लाइन डाली गई थी लेकिन इस लाइन में पीला बदवुदार पानी आने की बजह से ग्रामीर परेसान है ग्रामीरों ने इसकी सिकायत अधिकारियों से की लेकिन इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया गया बता दें बीते चार पांच माह पहले सागर कलेक्टर दीपक आर ने रहली के जनता सवाकक्ष में जल जीवन मिसन की समीक्षा बैठक ली थी और उन्होंने करमचारियों को नल चली यूजना के तहत पाइपलाइन डालने और इसका अच्छा कार करने के दसार निर्देश दिये थे लेकिन अधिकारी और करमचारियों ने मनमानी के चलते ठेकेदारों ने यहां लीपा पोती कर दी जसमें सड़क को खोद दिया गया और पाइपलाइन डाल दी गई पानी बंदा आ रहा है जो भी वहां बोर किये गए है उसे पानी की जो सिकाइप आई हुए कि फीला पानी आ रहा है जो भी बोर हुए मरी एई यहां यहां बात ही है हाला कि अब इस नल जली योजना में ग्रामीलों को कब तक राहत मिलती है या बहा खराब बदबूदार पानी पीने को मजबूर रहेंगे या फिर देड़ से दो किलिमीटर दूर जाकर पानी की खोज करती रहेंगे यह तु बक्त रहते ही पता चलेगा अब आपके सहर सागर में डाइट रेस्टोरेंट सुबीदा के साथ अनुबभी ट्रेनरों सहित जैंस एंड लेडीज संसाइन जिम पतायाद रखें राजगाट रोड तिलीवाड सागर मदिप्रदेश